हेलो बच्चों, मैं Deepa Verma Abhipsa education for excellence के इस ई लर्निंग क्लासेस में आप सभी का स्वागत करती हूँ। जैसे कि हम अपने एग्जाम सीरीज मिशन 2023 में थे हैं, जहां हम कक्षा 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं। मैं आपका सामाजिक विज्ञान को डील कर रही हूँ, है ना। तो आज के लेक्चर में हम इकाई 4 को देख रहे थे पिछले अध्यायों में, जिसमें हमने कृषि और मुद्रा एवं साख को देखा, जिसमें ये देखा था मुद्रा एवं साख से 5 मार्क्स से क्वेश्चन आएंगे और इस चैप्टर से 1 या 2 मार्क्स से क्वेश्चन आएंगे। सेम थिंग यहाँ पे 1 या 2 मार्क्स से क्वेश्चन ही आएंगे, ठीक है। तो हमें इस रूप से देखना है, लेकिन इत्तेफाक से अगर हो सकता है कुछ क्वेश्चन 5 नंबर के यहाँ से आ सके, एक आध क्वेश्चन, है ना, तो हमें उसको भी देखते हुए चलना है, ठीक है। तो चलो अब चैप्टर की शुरुआत करते हैं। हमारा अध्याय क्या है, 8, दो विश्व युद्धों के बीच रूसी क्रांति और महामंदी। हमें ये चैप्टर पढ़ना है बच्चे, है ना। तो चलो पहले हम चैप्टर का पूरा सारांश देख लेते हैं। पहला क्या है, रूसी क्रांति। रूसी क्रांति कब हुई थी, 1917 में। तो इसके पिछले क्या परिप्रेक्ष्य थे जिसकी वजह से रूसी क्रांति हुई, ठीक है। इस समय क्या चल रहा था, हमारा प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था 1914 से 1918 तक, है ना। तो ये दोनों चीजें साइमल्टेनियसली हुई, ठीक है। उसके बाद क्या थे, उद्योग या मजदूर। उस 1861 के बाद किसका शासन आया, जार का आया। तो उन्होंने कृषि में कुछ परिवर्तन किए। फिर क्या हुआ, जो म-, कृषि, कृषि वाले थे, किसान थे, वो क्या हुआ, शहर आने लगे। फिर क्या उद्योग और मजदूर थे वहाँ काम करने लगे, है ना। फिर क्या हुआ, उनके संगठन बने, पंचायत बनी, है ना, जिसका सो-, पंचायत जैसे क्या सोवियत बना, है ना। फिर क्या जार का शासन खत्म हुआ, फिर लेनिन आए, फिर स्टालिन आए। ये पूरा क्या रूस की हमारी क्या है पूरी इतिहास रहा, ठीक है। सन 1905 की घटनाएं, क्या कैसी घटनाएं हुई जैसे जार का शासन पूरा खत्म हुआ, है ना। फिर हम क्या पढ़ेंगे, युद्ध और सन 1917 की क्रांतियां, ऐसी कौन सी क्रांतियां हुआ जिससे पूरे रूस के क्या हुए, पूरे पूरे राजनीतिक व्यवस्था को पूरी परिवर्तन कर दिया, जार की गद्दी छोड़ना, लेनिन और अक्टूबर क्रांति। फिर क्या पढ़े, भीषण आर्थिक मंदी, भीषण आर्थिक मंदी, भीषण आर्थिक मंदी और कल्याणकारी सरकार, कैसे आर्थिक मंदी आई नाइनटीन उन्नीस सौ उनतीस में और इसका क्या क्या इफेक्ट रहा, है ना। अमेरिका ने संकट ने पूरे विश्व को कैसे प्रभावित किया, क्योंकि जो ये महामंदी की शुरुआत कहाँ से हुई थी, अमेरिका में। अमेरिका की अर्थव्यवस्था में इतने ज़्यादा उतार चढ़ाव हुए क्योंकि और उसके वजह से पूरे क्या हुआ, अन्य देशों पर प्रभाव पड़ा। और उस समय क्या है, अमेरिका ही था जो इकोनॉमिकल रूप से सबसे ज़्यादा ग्रोथ कर रहा था। तो जब वहाँ पर मंदी आई तो क्या हुआ, उसका प्रभाव जो है पूरे अन्य देशों में पड़ा, ठीक है। फिर लोगों के आंदोलन और शासन की पहल, कैसे ये पूरी चीजें आई जिसमें लोगों ने आंदोलन और शासन की पहल की, ये पूरा चीजें आपने क्या क्या किया था चैप्टर में पढ़ा था, है ना। तो इसी के बेसिस पे हम कुछ हम मैंने कुछ प्रश्न निकाले जिसको हमें इस अध्याय में पढ़ना है और आप इतने ही एनालिसिस के साथ आप पढ़ेंगे तो लगभग ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा बच्चे, ठीक है। तो चलो पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, अति लघुत्तरी, तुर्की में लोकतंत्र और धर्मनिरपेक्ष शासन किसने स्थापित किया था? तो बताओ भाई, जैसे ही यह प्रथम विश्व युद्ध खत्म हुआ तो अलग-अलग देशों में क्या हुआ, परिवर्तन आना शुरू हुआ, है ना। जैसे रूस का कई देशों में लोकतांत्रिक शासन स्थापित हुआ, जर्मनी में वाइमर संविधान बना, ठीक है। उसके बाद जर्मनी में क्या है, हमने कुछ संधि थोपी थी और उनको बहुत ज़्यादा हर्जाना लिया था, है ना। अमेरिका और ब्रिटेन में क्या हुई, नई राज्य व्यवस्था आई, जिससे क्या हुआ, लोगों को अधिकार दिए गए, वह, वोट देने का अधिकार, शासन करने का अधिकार, और बड़े-बड़े उद्योग लगे, औद्योगिकरण की बढ़ोतरी हुई। तो ये सभी देशों में क्या हुआ, परिवर्तन हुए। तो यहीं पे क्या, तुर्की में क्या हुआ, तो तुर्की में ऑटोमन सुल्तान की जगह मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क की लोकतांत्रिक शासन की व्यवस्था स्थापना हुई, ठीक है। तो आपको ये बताना है कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद सभी देशों में परिवर्तन हुए। इसी के समय क्या हुआ था, तुर्की में ऑटोमन सुल्तान की जगह कौन आया भाई, मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क आए, ठीक है। तो आपको दो से तीन लाइनों में इसे खत्म करना है, ठीक है। अगला, रूस में किसानों की दासता को कब और किसने समाप्त किया? तो है ना, ये 1861 में जार की शासन आई। जार ने क्या किया, अर्धदास प्रथा को खत्म किया। अर्धदास प्रथा क्या था, जो किसान थे उनको भूस्वामियों के अंतर्गत अंतर ही रह के काम करना पड़ता था। अगर भूस्वामी कहीं जाते थे तो उनको वहीं उस जमीन पे वो नहीं काम कर सकते थे, उनको अपने भूस्वामी के साथ कहीं और जाना पड़ता था। तो इसी चीज को क्या किया, जार ने खत्म किया, ठीक है। 1861 तक रूस में कृषकों को अर्धदास सर्फ के रूप में रखा जाता था। किसान जमीन से बंधे थे और वो बिना भूस्वामी की आज्ञा के दूसरे काम धंधे में नहीं लग सकते थे। 1861 में जार की एक घोषणा के द्वारा इस किसानों की प्रथा को मुक्ति मिली, ठीक है। अब क्या कर सकते थे किसान, क्या है, किराए पे लेके क्या कर सकते थे, कृषि कर सकते थे। लेकिन क्या हुआ, किराया किससे लेंगे, भूस्वामियों से। तो अंततः जो आ, पूरी कृषक व्यवस्था थी वो किस पे डिपेंड थी, भूस्वामियों पे ही डिपेंड थी, ठीक है। चलो अगला प्रश्न है, 1905 में स्थापित ड्यूमा में किन लोगों को बोलबाला था? तो पहले भाई बताओ डूमा क्या था। ड्यूमा क्या था, जैसे हमारे यहाँ सांसद होती है तो वहाँ रूस की सांसद को क्या कहते थे, ड्यूमा कहते थे, ठीक है। तो क्या हो रहा था उस समय, बहुत ज़्यादा घटनाएं हुई, ठीक है, जार के शासन को लेकर लोग सड़कों पे आए, बहुत सारे आंदोलन हुए। तो इसी आंदोलन के कारण क्या हुआ, राजनीतिक सुधारों की घोषणा हुई, जिसके साथ रूस में भी चुनी हुई संसद जिसे ड्यूमा कहा जाता है की स्थापना हुई। लेकिन ये चुनाव क्या था, एक जटिल प्रक्रिया थी जिसमें कुल मिलाकर जार के ही शासन चला, ठीक है। जार में ड्यूमा के किसी भी प्रस्ताव को ठुकरा सकता था और उसका अधिवेशन भी जार अपनी सुविधा अनुसार बुलाता था, ठीक है। और ये ऐसा होता था कि अधिकतर संपत्ति वाले लोग ही पहुंच सके। तो मतलब यहाँ पे क्या किया गया, ओपन वोटिंग नहीं थी, क्या थी, ऐसे वोटिंग व्यवस्था ले आएगी कि जो संपत्ति वाले लोग हैं वही आए और वही रहेंगे तो वो अपने लिए नियम बनाएंगे और क्या करेंगे, जार से कनेक्टेड थे। तो जार क्या करता था, वो अपने नियमों को कुछ भी आप बना सकता था या किसी के नियमों को हटा सकता था। तो अंततः अभी भी शासन किसके हाथ में था, जार के हाथों में, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। लेनिन की जमीन संबंधी ऐलान क्या थे? क्या वो जब क्रांतियां हुई, 1917 की क्रांति हुई, पूरा पंचायत सोवियत बने, अलग अलग जगह मजदूरों के संगठन बने, किसानों के संगठन बने, तो क्या हुआ पूरा वहां पे क्रांति हुई। उसके बाद क्या हुआ, बोल्शेविक पार्टी आई, उन्होंने क्या किया फिर आ, लेनिन के नेतृत्व में बोल्शेविक पार्टी आई, उन्होंने क्रांति के द्वारा क्या हुआ, अपना शासन व्यवस्था किया। तो लेनिन ने क्या ऐलान किया भाई, शांति संबंधी ऐलान जिसमें युद्ध विराम और लोकतांत्रिक शांति की अपील की गई। दूसरा था जमीन संबंधी ऐलान जिसमें भूस्वामियों की जगह का राष्ट्रीयकरण और किसानों को जमीन वितरण का निर्णय लिया गया। तो ये क्या था भाई, ले, ले, लेनिन जब सत्ता में आया तो उन्होंने ऐलान किया कि हम पूरे कृषक का व्यवस्था बदलेंगे, जो लड़ाइयाँ हो रही है उसको रोकेंगे, शांति व्यवस्था बहाल करेंगे, है ना। और भूस्वामियों की जमीन का राष्ट्रीयकरण होगा, मतलब जो बहुत संपत्तियां कुछ भूस्वामियों के हाथ में थी वो क्या करेंगे, राष्ट्रीयकृत करेंगे। फिर हम क्या करेंगे, किसानों को कृषि करने देंगे, जिससे क्या होगा, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होगा। तो क्या होंगे, किसान अपने खेती कर पाएंगे और वो क्या है, फिर वो दूसरों के यहाँ काम करने को नहीं जाएंगे, ठीक है। इट मीन्स क्या, वो जो कर्ज के जाल में फंस चुके थे वो उससे निकलेंगे और अपनी भूमि पर स्वतंत्र रूप से कृषि कर पाएंगे, ठीक है। तो ये किसकी घोषणा थी, लेनिन की घोषणा, ठीक है। आगे प्रश्न को देखते हैं, रूस में बोल्शेविक क्रांति कब और क्यों हुई थी? तो कब हुई थी भाई, रूस में बोल्शेविक क्रांति अक्टूबर 1917 में बोल बोल्शेविक पार्टी के नेतृत्व में जार शासन को खत्म करने के उद्देश्य से हुई थी, है ना। तो इसके बाद कौन आया था, लेनिन आए थे सरकार में, ठीक। अगला प्रश्न, आर्थिक मंदी यानी क्या? पहले बताइए आर्थिक मंदी से आप क्या समझते हैं? मतलब है जैसे अर्थव्यवस्था भी हमारे यहाँ चल रही है, लेकिन अभी अभी भी क्या कहा जा रहा है, रिसेशन आ सकता है। अगर आप न्यूज़ वगैरह को देखते हैं तो अभी भी क्या है, रिसेशन आ सकता है। तो रिसेशन कब आता है भाई, मंदी कब आती है? जब उत्पादन बहुत ज़्यादा हो रहा है, निवेश बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो लोगों की स्टाइल, लाइफ स्टाइल क्या होती है, बहुत अच्छे जगह पर होती है। तो लोग क्या करते हैं, ज़्यादा डिमांड करते हैं। ज़्यादा डिमांड है मतलब सप्लाई ज़्यादा, सप्लाई ज़्यादा मतलब क्या, निवेश ज़्यादा, निवेश ज़्यादा होगी, ठीक है, तो सबको काम मिलेगा, फिर सबको काम मिलेगा तो वो फिर और मांग करेंगे, ठीक है। तो यही देखो, पूंजी और अर्थव्यवस्था में लगातार तेजी और मंदी के दौर आते हैं, ठीक है। तो जब अगर हम देखें तेजी के समय क्या होता है, पूंजी निवेश में वृद्धि होगी, मतलब लोग क्या होंगे, पैसे ज़्यादा लगाएंगे, ठीक है। इससे क्या होगा, उत्पादन में वृद्धि होगी, मजदूरों को काम में अधिक वेतन मिलेगा, ठीक है। अब जब उत्पादन में वृद्धि होगी तो हम क्या करेंगे, अपने एम्प्लॉयज़ है उसको ज़्यादा पेमेंट करेंगे, वे, और जिससे क्या होगा, वे अधिक चीज़ें खरीदेंगे, है ना, उत्पादन अधिक होगा, उनको वेतन मिलेगा, तो हम भी चाहेंगे ना, अरे चलो मेरा टीवी नहीं है तो मैं टीवी खरीद लूँ, अपने बच्चों के लिए अधिक और कपड़े खरीद ले, ये सब हमारे थॉट्स आएंगे, ठीक है। तो अब जब चीज़ों को ये होगा तो चीज़ों के मांग में वृद्धि होगी, मांग में वृद्धि हुई और उत्पादन कम हुआ तो क्या होगा, उनके कीमत में भी वृद्धि हुई। तो ये कब होता है, तेजी के समय, ठीक है। चलो ये तो अच्छी है भाई, हमारी अर्थव्यवस्था अच्छे से चल रही है, मांग भी बढ़ रहा है, लोगों की आय भी बढ़ रही है, निवेश भी बढ़ रहा है, ये सब अच्छा होता है, ठीक है। लेकिन मंदी के समय क्या होता है, अर्थव्यवस्था में तेजी के कारण चीज़ों का उत्पादन अत्यधिक हो जाता है, जिससे वस्तुओं की कीमत कम हो जाती है, मंदी का खतरा बढ़ जाता है। अब आप चीज़ें इतनी ज़्यादा डेवलप कर रहे हो, जैसे टीवी नॉर्मल हर किसी के पास था, लेकिन अब इतनी ज़्यादा मांग हो गई कि आप ज़बरदस्ती टीवी बनाए जा रहे हो, बनाए जा रहे हो, बनाए जा रहे हो, तो एक समय के बाद वो टीवी तो हो जाएगा, सबके घर में टीवी हो गई, उसके बाद टीवी कौन खरीदेगा, है ना। तो क्या करेंगे, अब बंद तो गया तो आप क्या करेंगे, उस टीवी के क्या करेंगे, मूल्य को कम करेंगे। मूल्य कम करोगे तो क्या होगा, उसको कोई तब भी कोई खरीदेगा नहीं। तो क्या हुआ, ऐसी पूरी सिचुएशन जब हो जाती है उसके क्या होता है, मंदी आती है, ठीक है। चलो उसको देखते हैं। अब मंदी के समय निवेश कम होगा, उत्पादन कम होगा, मजदूरों को कम वेतन मिलेंगे, मजदूरों को कम वेतन मिलेंगे, कम सामान खरीदेंगे, मंदी और बढ़ेगी। तो ये क्या होता है, मंदी का साइकिल, ठीक है। निवेश कम, उत्पादन कम, उत्पादन कम तो वेतन कम, वेतन कम तो मांग कम, मांग कम तो फिर क्या, मंदी और बढ़ेगी। तो ये क्या है, पूरा साइकिल क्या है, मंदी के समय बढ़ता है और ये साइकिल क्या है, तेजी के समय, ठीक है। तो ये क्या है, कभी तेजी आती कभी मंदी आती, कभी कोई चीज़ों की मांग बहुत बढ़ जाती है, जब वो ज़्यादा हो जाती है तो फिर क्या होती है, वो चीज़ों की मांग बहुत कम हो जाती है, ठीक है। जैसे कभी कभी देखते हो प्याज सौ रुपये किलो, डेढ़ सौ रुपये किलो हो जाता है, फिर एक समय एक दो साल के बाद क्या होता है, प्याज दो दस रुपये किलो, दो रुपये किलो, बीस रुपये किलो। तो ये क्या होता है, वही है, अब बहुत ज़्यादा महंगाई, सप्लाई कम मांग ज़्यादा, सप्लाई ज़्यादा मूल्य कम। तो यही साइकिल क्या है, अर्थव्यवस्था का पार्ट होता है। तो सेम चीज़ क्या हो, जब उन्नीस सौ उनतीस में आ, हुई, ठीक है, जब क्या हुआ हमारा, जब प्रथम विश्व युद्ध खत्म हुआ तो क्या हुई, सभी देशें अपने देशों को फिर से क्या हो करने लगे, सुदृढ़ करने के लिए लगे, अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ किए, औद्योगिकरण की ओर निकले, हमने ये सब पढ़ा है, है ना। तो क्या करें फिर वो अपने देशों को सशक्त करेंगे। इसी के समय क्या किया, अमेरिका ने दूसरे देशों को लोन किया, अमेरिका बहुत सारे प्रोडक्ट्स बनाने लगा, है ना, तो वो क्या करेगा, सभी जगह भेजेगा। अब अगर अमेरिका से क्या किया, इसके लिए उन अलग-अलग बैंकों से लोन लिए, तो पूरा जब अमेरिका पे इस मंदी का खतरा बढ़ा, अमेरिका में बहुत ज़्यादा चीज़ें बनी, अब वो बाहर उतनी मांग कम हो रही है तो अमेरिका की चीज़ें बाहर कम जाएंगी, तो इससे क्या होगा, वहाँ मंदी का। और क्योंकि पूरा जो देश अर्थव्यवस्था थी वो अमेरिका से कनेक्ट थी, तो जब अमेरिका पे आया तो उसका असर ब्रिटेन पे, यूरोप के अन्य देशों पे, सभी जगहों पे पड़ा, ठीक है। तो यही क्या था, आर्थिक महामंदी उन्नीस सौ उनतीस की, ठीक है। चलो अगला प्रश्न देखते हैं, आर्थिक मंदी के दौर में वस्तुएं की कीमत, वस्तुओं की कीमत में क्यों घटी और इसका उद्योगों पर क्या प्रभाव पड़ा। भैया वस्तुओं की कीमत क्यों घटी, क्योंकि निवेश कम हुआ, निवेश कम हुआ तो मांग कम, मांग कम, उत-, उत्पादन कम, उत्पादन कम तो वेतन कम, वेतन कम तो फिर मांग कम। तो ये क्या हुई, इसी कारण क्या है, चीज़ों की मूल्य बढ़ा। अगर बच्चे आप इसमें ये चीज़ बना दोगे ना, जो पिछले हमने बनाया था ये वाली चीज़ें, है ना, तो आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। तो इसको आप अच्छे से बनाओ, निवेश कम, उत्पादन कम, मजदूरों को वे कम वेतन, कम सामान खरीदेंगे, मंदी और बढ़ेगी। इतना आप अगर एक कॉपी के एक लाइन में बना दोगे ना, बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। जैसे हम कहते हैं ना, राइटिंग स्किल्स बढ़ानी है, हमें अच्छे आंसर कैसे लिखने हैं, तो ये सब चीज़ों पे ध्यान रखो कि आप क्या करो, अच्छे डायग्राम बनाओ, अच्छी चीज़ों का यूज़ करो, है ना, और पूरे पैराग्राफ में मत लिखो, बुलेट पॉइंट्स में लिखो, बार कनेक्ट करो, एक चीज़ें लिख के दूसरे चीज़ें लिखने की कोशिश करो। जब कनेक्शन लाओगे ना तो आंसर, ऐसा नहीं कि ये लाइन लिख दिए फिर चलो ये लाइन भी याद आई, वो नहीं, पूरी कनेक्टिविटी लाओ, जैसे पूरे हम स्ट्रक्चर बनाते हैं ना वैसा, ठीक है। तो वो जब लिखोगे तो अच्छे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। चलो अगले प्रश्न में देखते हैं, ये क्वेश्चन होंगे जो आपके बड़े मार्क्स में आ सकते हैं, ठीक है। सन उन्नीस, अठारह सौ इकसठ से उन्नीस सौ चालीस के बीच किसानों की स्थिति में क्या परिवर्तन आए, ठीक है। तो आपको अठारह सौ इकसठ के समय देखना है और जब क्रांति खत्म हो गई तो उसको देखना है ना, तो उसको दो से तीन फेजेस में लेके चलना है, ठीक है। तो पहला फेज था अठारह सौ इकसठ के पूर्व, क्या था भाई, रूस में कृषकों को अर्धदास के रूप में रखा जाता था, वो भूस्वामियों से बंधे होते थे, ये पहला फेज था। दूसरा, जार की घोषणा से क्या परिवर्तन आए, जार की घोषणा के द्वारा किसानों को इस प्रथा से मुक्ति मिली, लेकिन जमीन अभी भी भूस्वामियों के पास थी, किसानों को जो जमीन किराए पर मिलती थी, ठीक है।
कुछ किसानों को बहुत बड़ी रकम देकर जमीन मिल पाती थी, जिसके कारण 1917 तक उनकी कोई पीढ़ियां कर्ज में चल गई। इन परिस्थितियों के कारण कई कई किसान क्या हो गए, शहरों की ओर जाने लगे, क्योंकि उन्होंने किराए से जमीन तो ली, लेकिन क्या थी वो इतनी ज़्यादा महंगी थी कि वो उगाते भी थे लेकिन वो कर्ज को चुका नहीं पाते थे। तो एटलास क्या हुआ, कर्ज लिया, फिर उन कर्ज लिया, फिर कर्ज लिया, तो ये क्या कर्ज के जाल में फंस गए, है ना। तो ये क्या करेंगे, अब इसको चुकाना है, कृषि से तो नहीं मिल पाया, तो अब ये क्या करेंगे, शहर की ओर जाएंगे। तो यही मजदूर किसान क्या है जो शहर की ओर जाएंगे, शहर में क्या है उद्योग, उद्योग में कौन काम करेगा, मजदूर। तो यही किसान क्या थे, एटलीस्ट मजदूर थे जो किसान शहरों में जाके काम कर रहे थे। तो जब शहरों में अलग अलग जगह के लोग किसान मिलके आएंगे तो क्या बनेगा, संगठन बनेगा। जब संगठन बनेंगे तो वो क्या करेंगे, अपने लिए मांग के लिए, मांग के लिए क्या करेंगे, आवाज़ उठाएंगे। तो जब मांग के लिए आवाज़ उठाएंगे तो गुप्त संगठन 1905 की घटना क्या हुई थी, सभी लोग इकट्ठा होकर क्या कर ले, मांग किए, है ना, तभी क्या हुआ, फिर क्रांति हुई थी, है ना। तो यही क्या बना, जब अलग अलग जगह से लोग आए, संगठन बनाए, अपने मांगों के लिए आवाज़ उठाई, तभी क्या हुआ, फिर उन्नीस जो 1905 की घटना थी वो हुई थी, ठीक है। फिर क्या होगा, 1917 के बाद भूस्वामियों को जमीन किसानों के बीच वितरित होने से अधिकांश कृषक मध्यम दर्जे के किसान बन गए। स्टालिन ने कृषि क्षेत्र में भारी बदलाव किया जब स्टालिन आए, ठीक है। किसानों को कहा कि वे अपने अपने क्षेत्रों को मिलाकर सामूहिक कृषि करेंगे। खेतों में मशीनों आधुनिकों का प्रयोग किया गया, मगर ज़्यादातर बड़े किसानों कुछ मध्यम के क्या इसका विरोध किया। क्यों? क्योंकि उनके पास बड़ी जमीन थी, अब उनका जमीन किसी छोटे के साथ मिल गए तो दोनों बराबर आ जाएंगे ना भाई, तो वो तो छोटेंगे कि नहीं भैया मेरे पास ज़्यादा बड़ा जगह रहे, है ना। के बीच भीषण अकाल पड़ा। फिर क्या हुआ, 1923 और 1934 के बीच, बत्तीस चौंतीस के बीच भीषण अकाल पड़ा, भुखमारी के कारण लोग मारे गए। लेकिन 1936 तक कृषि सामूहिकरण पूरा हो गया, पूरा हुआ तब रूस में निजी खेती लगभग समाप्त हो गई। उन्नीस सौ सैंतीस के बाद कृषि को तेजी से विकास हुआ और वह औद्योगिकरण का फायदा उठाते हुए अपनी उत्पादकता को तेजी से बढ़ा सकता था, ठीक है। तो ये क्या था, पूरा कृषि का सामूहिकरण था, ठीक है। तो आपको पूरे ये जितने इतनी पॉइंट लिख दोगे ना और इतना पॉइंट, तो पांच मार्क्स से बहुत ज्यादा अच्छे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है बेटा। अगला प्रश्न है, रूस में औद्योगिकरण पर एक संक्षिप्त टिप्पणी, मतलब औद्योगिकरण कैसे हुआ, ठीक है। तो आपको ये बताना, बता, पहले बताना कि क्रांति के पहले क्या घटनाएं हुई जिसके कारण औद्योगिकरण क्या था और क्रांति के बाद कैसे चीजें हुई, ठीक है। तो पहला क्या है, क्रांति के पूर्व 1880 के बाद औद्योगिकरण की प्रक्रिया रूस में शुरू हुई, ठीक है। ब्रिटेन और फ्रांस में क्या मध्यम वर्ग और क्या पूंजीपति लोग थे, मतलब क्या करते थे, बड़े बड़े निवेशक आते थे और वो अपना उद्योग लगाते थे। लेकिन क्या किया रूस में, उन्होंने निवेशकों को बुलाया लगाया, लेकिन पूरे नियंत्रण क्या रहा, अपने हाथ में रखा। तो जब पूरे नियंत्रण अपने हाथ में रखेगा तो कोई एक ऐसा उद्योगपति नहीं होगा जो ज़्यादा बहुत ज़्यादा कमाई कर पाए, या कमाई तो करेगा लेकिन उसका वर्चस्व स्थापित नहीं होगा। इसलिए क्या होगा, जो या उद्योगों पर नियंत्रण क्या था, राज्य के हाथों में रहा, जिससे शक्तिशाली पूंजी वर्ग का विकास नहीं हुआ और बढ़ते औद्योगिकरण के साथ साथ शहरीकरण भी हुआ। जब आप उद्योग करोगे तो लोग वहाँ काम करने आएंगे, शहर के आसपास लोग बसेंगे, तो क्या होगा, और शहरीकरण क्या है, और बढ़ेगा, ठीक है। तो ये था क्या था, क्रांति के पूर्व। अब क्रांति के बाद की बात करें तो रूस ने सारे बैंकों, कारखानों, खदानों को शासकीय संपत्ति घोषित कर दिया और निजी संपत्ति पूरी खत्म कर दी। मतलब बैंक हो, उद्योग हो, कुछ भी हो, मतलब अपने घर को छोड़कर वो बाकी सब क्या थे, वो राज्य की संपत्ति बन गए, ठीक है। 1928 में सोवियत रूस ने नियोजित विकास की शुरू की, जिसमें औद्योगिकरण पर विशेष जोर था, ठीक है। उन्होंने क्या कहा, पूरे हम उद्योग लगाएंगे, लेकिन एक पूरे प्लान वे में लगाएंगे, पहले कौन से उद्योग लगेंगे, दूसरे फेज पे कौन से, तीसरे। तो ये प्लान वे की जो हम लोग पढ़ते पंचवर्षीय योजना हमारे यहाँ भी है, वो कहाँ से आई थी भाई, रूस से आई थी, ठीक है। बट उनके पास धन भी नहीं था और ऐसी टेक्निक्स भी नहीं थी कि वो क्या कर सके या नए उद्योग लगा सके, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, जो तकनीक थी वो दूसरे देशों से बुलाए, लेकिन धन की व्यवस्था उन्होंने बाहर से नहीं की। क्या की, अपने यहाँ की क्या किए, विदेशों से मांग, देश के संसाधन से ही उद्योग के। उन्होंने कई संपत्ति बेची, अब कई उद्योगों को हायर किया, जिससे क्या उन्होंने अपने ही देश की संपत्ति से क्या किया, उद्योगों को खड़ा किया, मजदूरों के वेतन कम किए, किसानों पर अतिरिक्त कर लगाए। तो इस तरह से क्या किया उन्होंने, रूस ने डेवलपमेंट किया, ठीक है। 1940 तक सोवियत संघ एक ताकतवर औद्योगिक देश बन गया, ठीक है। तो ये पूरा क्या था, क्रांति के पहले और क्रांति के बाद। अगर आप ये पॉइंट्स पूरे और ये पॉइंट्स आप पूरे लिख दो, है ना, तो आप अच्छे मार्क्स अच्छे मार्क्स के क्वेश्चन लिख सको। और बेटा मैं मार्क्स की बात इसलिए कर रही हूँ क्योंकि हमें इस चैप्टर में क्या है, अच्छे मार्क्स लाने हैं ना पूरे पेपर में। तो इसलिए क्या है, आप अगर इतना भी आंसर लिख दोगे अच्छे से इतने ही लाइन में, तो आप क्या है पूरे मार्क्स, पूरे आंसर को अच्छे से फ्रेम कर पाओगे, ठीक है। तो बच्चे इस चैप्टर से मैं इतना ही चीज़ें डील करूँ कर रही हूँ और नेक्स्ट वीडियो में हम और कुछ चीज़ें पढ़ेंगे जिसमें क्या है छोटे शॉर्ट शॉर्ट चीज़ें मैं बताऊंगी, जिससे ये चैप्टर पूरा आप खत्म कर पाओगे, ठीक है। इसके बाद हमारा इकाई एक, इकाई तीन, इकाई एक, इकाई दो और इकाई चार खत्म होते हैं। उसके बाद हम आएंगे अपने इकाई तीन पे, ठीक है, जिसमें हम राजनीतिक शास्त्र के दो अध्याय पढ़ेंगे जो आपके छह मार्क्स के क्वेश्चन है, ठीक है। तो बच्चे आप अपनी पढ़ाई अच्छे से करते रहिए और पर्टिकुलर एक एक चीज़ों को ध्यान में रखते हुए टाइम मैनेजमेंट के साथ पढ़िए, ठीक है। तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक, अपने एग्जाम तैयारी में लगे रहें।